तो ये है बिच्छू घास, ये दिखाई दे रहे हैं, इनके अंदर है कांटे। तो ये जो चीज़ें हैं ना दोस्तों, इसके अंदर गाय के खाने की चीज़ें होती हैं और गोबर वगैरह होता है। हेलो एंड गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए ब्लॉग में। आज का जो मेरा सफ़र है वो मुंसियारी के खूबसूरत गांव में है और मुंसियारी का यह खूबसूरत गांव sarmoli village आप सभी का स्वागत करता है। और ये है sarmoli village. तो दोस्तों ये sarmoli village सुबह का टाइम हो रहा है, लगभग छः बजे का टाइम हो रहा है और मौसम कुछ इस प्रकार का है। चारों तरफ सिर्फ शांति ही शांति है और आपको पंछियों की आवाज़ सुनाई देगी। और जैसे ही मैं इस गांव में उठा आज मॉर्निंग में, तो मुझे मेरे दोस्त पुराने मिल गए। इस गांव के अंदर यार ये अपने जो दोस्त हैं सुबह सुबह आप लोग को, को मिल जाएंगे और इनके साथ मैं हमेशा मजाक करता हूँ, एंजॉय करता हूँ। और अपना बंटी भाई रनिंग करने जा रहा है। रनिंग <laughs>
चलो चलो वन थ्री।
वेरी गुड।
अब नहीं आ रहा कोई कंजर।
तो दौड़ना। <laughs> क्या बात है, तेरे को तेरे साथी मिल गए पुराने बिछड़े हुए। तो यार इन पलों को हम लोग एंजॉय कर सकते हैं इस प्रकार से, क्योंकि इंसान को इंसान की ज़रूरत होती है, लेकिन यहाँ पर जानवर भी इंसानों का रोल प्ले करते हैं। ये आपको हमेशा सही रास्ता दिखाएंगे अगर आपके साथ जा रहे हैं तो। जहाँ से लेते हैं आपको वहीं छोड़ते हैं। तो ये देखो क्या बात है, क्या बात है बंटी। हेलो। इनका भी पेयर होता है, एक ये है और एक वोरा। इन हिमालयन भोतिया कुत्तों की एक कहानी है कि बताया जाता है कि जब पांच पांडव लास्ट में जब जा रहे थे स्वर्ग में, स्वर्ग की तलाश में, तो जो उनका एक कुत्ता था युधिष्ठिर के साथ लास्ट तक चला था कि युधिष्ठिर ने इन लोगों को वरदान दिया था कि तुम लोगों की सेवा करोगे और इसी प्रकार से उनका मार्गदर्शन करोगे। ऐसी कुछ कहानी थी। इस समय मैं हूँ इस खूबसूरत गांव के अंदर, जिसकी कहानी को मैं अपने पिछले दो ब्लॉग्स में डिस्क्राइब कर चुका हूँ, जिसमें मैंने आदि कैलाश और ओम पर्वत की यात्रा की थी। यहाँ का लाइफस्टाइल कुछ अलग ही लेवल का है। ये जो गांव है मुंसियारी से लगभग दो किलोमीटर पहले पड़ता है और यहाँ ज्यादातर लोग वर्क फ्रॉम होम के लिए आते हैं। यहाँ पर खाना पीना, ताजा हवा और खूबसूरत व्यू के बीच में लोग टाइम स्पेंड करना पसंद करते हैं। और मेरे बगल में ही एक अंकल आंटी आ रखे हैं राजस्थान से, उदयपुर से, और वो लगभग पंद्रह दिन से यहाँ पे हैं। तो यार वो पंद्रह दिन यहाँ स्पेंड कर रहे हैं, it means कि यहाँ पर कुछ है। मेरे से पहले भी यहाँ पर जब मैं लास्ट टाइम आया था कोई ना कोई स्टे कर रहा था यहाँ, लेकिन ज्यादातर लोग दस दस पंद्रह पंद्रह दिन यहाँ रह के जाते हैं। और मुझे यहाँ पर इस बार एक बार फिर से मौका मिला है, लेकिन इस बार मैं ग्रुप के साथ आया हूँ और लास्ट टाइम अकेला आया था। तो इस खूबसूरत गाँव को मैं दोबारा से आपको डिस्क्राइब करूंगा और बताऊंगा कि ये कैसा गाँव है। और यहाँ मैं लास्ट टाइम जब आया था तो एक आंटी जी गायों को कुछ खिला रही थी यहाँ पर, ठीक है, छोटी छोटी गायें थी, पीछे सारा गाँव है। और यहाँ पर छोटी मोटी यहाँ के गांव वाले जो है खेती करते हैं। I think ये गेहूं वगैरह लग रहा है मुझे, गेहूं की खेती लग रही है। और आलू वगैरह भी यहाँ पे उगाए जाते हैं।
और ये लास्ट एकदम गांव का जो लास्ट घर है ना, वो वैदिका होम स्टे है जिसमें हम लोग रुके हुए हैं। वो होम स्टे जो है आपको सामने दिखाई दे रहा है, ये हमारा होम स्टे है। और ये जो बना रखे हैं हट छोटे छोटे से, इनों के अंदर गांव के जानवरों के लिए भी कुछ ना कुछ रखा जाता है और उपले वगैरह उगाते हैं और खेती करते रहते हैं छोटी मोटी। तो मैं यार हमेशा इंजॉय करना पसंद करता हूँ। ये मेरी फेवरेट लोकेशन है <clears throat> sarmoli village munsiyari का, I mean Uttarakhand का सबसे खूबसूरत गांव बताया जाता है इसको। वैसे तो बहुत सारे गांव हैं, मैं किसी को ये बोलूँ कि यार ये काम है ये ज़्यादा है, ये बोलना गलत होगा, लेकिन जो मैंने अपनी आंखों से देखा है और जो महसूस किया है उसके बारे में एक सही स्पष्टीकरण देना, सच्चा स्पष्टीकरण देना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पर अभी आप सुबह छः बजे सुनिए पंछियों की आवाज़, ये एक बर्ड सेंचुरी भी है। तो मैं यहाँ कुछ भी नहीं बोल रहा हूँ, आपको सिर्फ आवाज़ सुना रहा हूँ। और ये मेरी प्रोटेक्शन के लिए ये लोग भी वापस आ गए हैं, ये अकेला कभी नहीं छोड़ते हैं, इनको बस प्यार चाहिए यार। बाहर के जैसे ही कोई भी गेस्ट आता है ना, तो गेस्टों को देखकर ये डॉगीज भी आ जाते हैं। आजा। तो दोस्तों अगर आप भी आना चाहते हैं यहाँ तो मैं आपको रास्ता सही बताऊंगा। आप मेरे वीडियोस को फॉलो कर कर भी आ सकते हैं, गूगल सर्च कर कर भी आ सकते हैं। और अगर अपनी फैमिली के साथ यहाँ रुकना चाहते हैं तो मैं एक ट्रैवल एजेंसी को जानता हूँ, एजलेस हॉलीडे। आपको नो प्रॉफिट नो लॉस में भी वो एक अच्छा पैकेज बनाकर दे देंगी। सिर्फ उनका मेन टारगेट है कि अपनी कंपनी को पहले ग्रो करना है और लोगों को एक बजट फ्रेंडली पैकेज बनाकर देना है। खूबसूरत गाँव के अंदर आपको इस प्रकार का नज़ारा दिखाई देगा। तो अभी चलते हैं, क्योंकि अभी हमें ब्रश ब्रश करके फ्रेश वगैरह होकर <laughs> आज एक बहुत ही अच्छा ट्रैक करने जाना है, खलिया टॉप ट्रैक। मुनस्यारी का सबसे फेमस ट्रैक है खलिया टॉप ट्रैक। और उत्तराखंड की गवर्नमेंट ने यहाँ पर हेली सर्विसेज भी प्रोवाइड करनी स्टार्ट कर दी है। कुमाऊं रेंज के अंदर आज की डेट में आपको लंबा सफ़र तय करने के लिए जो गाड़ियों की ज़रूरत पड़ती थी, अब आपको हेलीकॉप्टर्स के थ्रू एकदम एक लोकेशन पर पहुंचा दिया जाएगा। उसके चार्जेस भी तीन हज़ार, चार हज़ार, ढाई हज़ार, अलग अलग रेट्स हैं लोकेशन वाइज। यार ये लोग तो मेरे को बिल्कुल छोड़ ही नहीं रहे, ये वाइट वाला तो और प्यारा था। अभी आजा यार, सच में आजा। ये शांत रहता है हमेशा, मैंने इसको देखा है और इसको नोटिस भी किया है। आजा, कम ऑन, आजा। तो यार यही प्यार चाहिए और कुछ नहीं। इन लोगों को बस मैं क्या दे सकता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा। ये जो आपको खेती दिखाई दे रही है, अब मैं आपको थोड़ा खेती के बारे में बताता हूँ। जो आपके सामने एक नेचुरल ऑर्गेनिक खेती सामने दिख रही है। कहाँ हम लोग आज की डेट में नकली खाना खा रहे हैं, असली खाना तो यहीं मिलता है। ये आपको गोभी दिखाई दे रही है, ओके। यहाँ पर आपको आलू भी दिख दिख सकते हैं। बाकी इसके बारे में तो मैं भी आंटी से पूछ कर बताता हूँ यहाँ पर है क्या क्या। हमारी प्यारी सी आंटी सुबह छः बजे हमारे लिए मतलब सारी तैयारियों में लगे हुए हैं। पाँच बजे पाँच बजे उठ गए थे आप? ये पाँच बजे उठ गए थे। और हमारे ये प्यारे प्यारे दोस्त एक लंबा सफ़र तय करने जा रहे हैं पैदल पैदल घूमने के लिए। इनको शांति नहीं है। <laughs> ये कह रहे हैं हमारे को नीचे मार्केट में जाना है तफरी मारने।
तो भाई जाओ। अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ यहाँ पर कुछ चीज़ें। यहाँ पर जो ये फ्लावर्स हैं ब्लूमिंग फ्लावर्स और आई थिंक अलग अलग यहाँ पे आपको सब्ज़ियाँ देखने को मिल जाएगी। ऑर्गेनिक अगर आपने ये देखनी है कैसी होती है, ये फूल गोभी, वो इस प्रकार की होती है। और मूली दिखाता हूँ, ये है इतनी मोटी मूली, इतनी बड़ी भाई साहब मूली, वाह। आंटी और क्या क्या है इसमें दिखाना? ये मूली हो गई है, ये गोभी हो गई है, फूल गोभी, पत्ता गोभी ना, और क्या हो गया?
पत्ता गोभी।
अच्छा बीच में ही है धनिया वगैरह भी। अच्छा वो राई है, वो जो है, ओके सब्जी है भी, ये सब्जी है राई है, राई है ना। अच्छा ये धनिया है, आई थिंक ये धनिया है,
वो थोया है ना वो थोया
सोया
ये धोया है
काला जीरा।
काला जीरा।
तो भाई काला जीरा कहते हैं इसको।
का।
<laughs> और धनिया कहाँ पर? धनिया नहीं दिखेगा।
धनिया ये है ये कोई कोई
अच्छा अच्छा नीचे उग रहा है जो।
वो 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 है पर वो धनिया है।
अच्छा तो ये आंटी नेचुरल अपनी खेती यहाँ पर भी करती हैं, और कुछ खेती जो मैंने बताई थी वहाँ पर आलू और क्या जो वगैरह उगा रखी है।
वो ना ओले
और राई यहाँ भी है वो पीछे।
पालन है वहाँ।
पालक भी है राई।
और यहाँ पर आंटी क्या नाम है, चूल्हा वगैरह, वाह,
बनाते हैं गाय का खाना।
गाय का खाना, चूल्हे पे रोटी, गांव की यही लाइफ है भाई।
और वहाँ पे है पालक राई।
और, और यहाँ पर भी पालक वगैरह उगा रखी है, खुशबू भी पालक की आ रही है और मूली की आ रही है। यह है sarmoli village. इसके बारे में मैं जितना डिस्क्राइब करूंगा उतना कम होगा, लेकिन अपनी वीडियोस के अंदर यही बताने की कोशिश करूंगा। sarmoli village का सबसे खूबसूरत जो घर मुझे लगा वो है वेदिका होम स्टे। ओके, सबसे ज़बरदस्त। अभी यहाँ पर और भी चीज़ें बनाई जा रही है। यहाँ पर ये और कंस्ट्रक्शन थोड़ा सा कर रहे हैं, होटल्स टाइप का, जैसे उन्होंने अकोमोडेशन हमें दे रखा है, यहाँ भी बना रहे हैं, क्योंकि यहाँ पहले पुराने घर हुआ करते थे होम स्टे टाइप के, इस टाइप के, जो मैंने आदि कैलाश ओम पर्वत में देखे थे। इतना ही बोलूँगा यार, जो भी साइड में आता है कोशिश करें sarmoli village में रुकने की, क्योंकि यहाँ पर आपको नेचुरल खाना मिलेगा, नेचुरल ताज़ा हवा मिलेगी और पीसफुल लोकेशन मिलेगी। ये है बिच्छू घास, एक ऐसी घास जो हल्की सी भी आप लगाओगे ना, ऐसा लगेगा किसी ने आपको काट लिया है। ओके, ये है बिच्छू घास। और बगल में ये जो जड़ी बूटी है, इसी से वो जो ऐसा लगता है जो काटता है वो ठीक भी कर देती है, उसकी दवाई भी है। तो मेरे जब काटा था ना बिच्छू घास ने, तो मैं सोच में पड़ गया था यार एग्जैक्टली मेरे से हुआ क्या, क्या काट लिया मुझे, किसी कीड़े ने काट लिया, कीड़ा वगैरह नहीं था, वो बिच्छू घास थी। उसकी दवाई जो है वो यही है। इसका जो इस्तेमाल किया जाता है, जैसे किसी का हार्ट फ्रैक्चर हो रखा है या ब्लड सर्कुलेशन नहीं चल रहा है, तब अगर इसे लगाते हैं तो ब्लड फ्लो जो होता है, सर्कुलेशन जो होता है, ऑटोमेटिकली बढ़ जाता है, जो मुझे यहाँ के लोगों ने बताया अभी। और <laughs> ये देखो प्रोडक्शन के साथ बैठा हुआ है ये। अभी सब ठीक? <laughs> इनको भी छेड़ना चाहिए। तो भाई गाय, गाय के लिए जगह जो बना रखी है वो ये वाली है, और माता जी ना दूध निकाल रही है। चले जाऊँ? हाँ। तो ये गाय है, इनका चारा ये है। माता जी दूध निकाल रही है यहाँ पर।
तो भाई ये है गांव की लाइफ। और माता जी दूध निकाल रही हैं। मैं देखने आया था दूध कैसे निकाल रहे हो। गाय भाई मारेगी, दूध नहीं देगी अगर मैं जाऊंगा अंदर, क्योंकि गाय के जो बछड़े हैं उनको भी दूध पीना होता है ना। और यहाँ जो आवाज़ आ रही है ज़बरदस्त, सूर्यदेव ने भी दर्शन दे दिए हैं। और इस समय टाइम हो रहा है सात बज के दस मिनट। और इस खूबसूरत गांव के अंदर जो लाइफस्टाइल है लोगों का, खेतीबाड़ी है और होम स्टे वगैरह से थोड़ी अर्निंग हो जाती है, यही इसकी एक खासियत है। दूर दूर तक आपको यहाँ पर कोई पोल्यूशन और कोई पॉपुलेशन नहीं दिखाई देगी, बहुत ही कम लोग हैं। एक माता जी हैं वहाँ पर, आई थिंक वो एट्टी प्लस हैं और उनकी लाइफ देखिए कैसी है, आज भी वो काम वगैरह कर कर अपनी लाइफ को जी रहे हैं। आवाज़ को सुनने के बाद तो ऐसा लग रहा है बस यहीं पे रहो। जागे आप? अभी आपको चाय पिलाते हैं। अरे दादी कैसे हो? दादी हमारी sarmoli village की सबसे बड़ी दादी, कैसे हो आप? ये बताओ कितने साल के हो गए आप?
पत्थर
हम्म बहत्तर,
पत्थर ना।
सत्तर से सत्तर ब हाँ एट्टी प्लस ही होंगे, सत्तर एट्टी।
सत्तर से प्लस है ना। और दादी आज भी काम करती है। तो ये दादी की अपनी लाइफस्टाइल है, सुबह उठ जाती है जल्दी और सेवादारी सेवा वगैरह करने में लग जाती है। कमज़ोर हो गए, आंखें कमज़ोर हो गई हैं। तो माता जी सुबह सुबह उठ के देखो पशुओं की कैसे सेवा कर रही है, कितने प्यार से सेवा कर रही हैं। और ये चीज़ें आपको कभी-कभी कहीं-कहीं देखने को मिल सकती है, गांव देहात या उन लोकेशंस पर देखने को मिलती हैं जहाँ पर ये चीज़ें मिल जाती हैं। हरे भरे पौधे हैं जिन्हें खाती हैं गाय ये। और ये है खूबसूरत नज़ारा यहाँ का। मैं रुका हूँ इस वाली लोकेशन पर जो बिल्कुल आइसोलेटेड है और इससे खूबसूरत लोकेशन और कहीं हो भी नहीं सकती थी। इस तो ये जो चीज़ें हैं ना दोस्तों, इसके अंदर गाय के खाने की चीज़ें होती हैं और गोबर वगैरह होता है, ये संभालने के लिए है। और पीछे देखिए ये भी हट जैसा बना रखा है। तो गांव के अंदर आपको ये खूबसूरत चीज़ें ज़रूर देखने को मिलेगी। तो दोस्तों वीडियो का कौन सा पार्ट आपको सबसे अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। अब तक के लिए धन्यवाद।